Hello friends, I am Neema, welcome to my channel cooking with Neema. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ navratri special thali की रेसिपी। जी हाँ, जो लोग पूरे नौ दिन व्रत करते हैं, अन्न नहीं खाते हैं, उनके लिए सारी ही फ्लेवर वाली मैं थाली लेकर आई हूँ, जिसमें आपको यहाँ पर मैं बनाना बताऊँगी पूड़ी, सब्जी, साथ ही खीर और साबूदाने की खिचड़ी, चटनी और साबूदाने के वड़े। तो आप इसे नवरात्र में कभी भी बनाइएगा, जिसको अन्न नहीं खाना है वो भी इस तरह की थाली बना करके खाकर अपना व्रत पूरा कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आती है, आपके लिए हेल्पफुल होती है तो लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साइड में जो बेल बटन है उसे भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो आइए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, सबसे पहले हम बनाने वाले हैं यहाँ पर फलहारी जो सब्जी है वो, तो उसके लिए यहाँ पर ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। मैंने यहाँ मिक्सी में डाले हैं दो टमाटर, दो हरी मिर्ची और साथ ही लिए दो चम्मच ये पिसी हुई मूँगफली। तो यहाँ इन सब चीज़ों को डाल करके हम पीस लेंगे, एक बारीक साइज़ का फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह का यहाँ पर पेस्ट बना लिया है। चलिए अब रख लेते हैं हम कढ़ाई। कढ़ाई में डाला है थोड़ा सा कुकिंग ऑयल, गर्म हो जाएगा तब हम डालेंगे जीरा। और यहाँ पर अब मैंने डाली है बारीक कटी हुई मिर्च। जो भी आप चीज़ें व्रत में खाते हैं उन्हीं का यूज़ आपको यहाँ पर करना है। जो यहाँ पर हमने फ़ाइन पेस्ट बनाया था ग्रेवी के लिए वो हम इसमें ऐड कर देंगे। व्रत के लिए बना रहे हैं तो किसी भी तरह का लहसुन प्याज ऐसी चीज़ों का हम यहाँ पर यूज़ नहीं करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच सेंधा नमक और साथ ही डालेंगे हम यहाँ पर रेड चिली पाउडर। अगर आप व्रत में लाल मिर्च का प्रयोग नहीं करते हैं तो आप हरी मिर्च यहाँ पर पीस करके इसमें ऐड कर सकते हैं। ग्रेवी को अच्छे से पकने देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर सारा ऑयल इसका रिलीज़ हो गया है, ग्रेवी बहुत ही अच्छे से पक चुकी है। अब यहाँ पर हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ दो उबले हुए आलू, जिसे यहाँ मैंने कट कर लिया है। तो ये देखिए, बिना लहसुन प्याज के, बिना किसी ऐसी चीज़ के यूज़ करे भी हमने यहाँ पर व्रत में खाने के लिए बहुत ही अच्छी ग्रेवी की सब्ज़ी बना ली है। तो इसको थोड़ा सा हम कुक होने देंगे ताकि अच्छे से इसके फ्लेवर मेल्ट हो जाएं। ये देखिए, पाँच मिनट हमने इसे पका लिया है और यहाँ पर हमारी जो सब्ज़ी है वो बिल्कुल बन करके तैयार हो गई है। इसे खाएंगे तो आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि बिना लहसुन प्याज के भी आपने व्रत में खाने वाली ग्रेवी की सब्ज़ी तैयार कर ली है। तो चलिए अब इसे साइड में रख देते हैं। अब बना लेते हैं हम यहाँ पर साबूदाने की खीर। तो साबूदाने की खीर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दूध। दूध को हम अच्छे से पहले गर्म कर लेंगे। गर्म होने के बाद में जो साबूदाना हमने भिगो करके रखा है उस साबूदाने का यूज़ करना है। ये साबूदाना करीबन आपको दो घंटे पहले ही भिगोना होगा। तो मैंने यहाँ पर साबूदाना इसमें ऐड कर दिया है। साबूदाने को मिक्स करने के बाद में आपको यहाँ खीर को लगातार चलाते रहना है जब तक कि इसमें बॉयल नहीं आता है। अगर आप इसे छोड़ देंगे तो यहाँ पर आपकी खीर फट सकती है। तो यहाँ पर इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया, आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ गया है। तो गैस कम कर देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे शक्कर। तो मैंने यहाँ पर आधा बाउल शक्कर का यूज़ किया है, आप अपने मीठे के अकॉर्डिंग यहाँ पर शक्कर डाल सकते हैं। साथ ही डालेंगे हम इसमें ड्राई फ्रूट। तो मैंने बारीक कटी हुई बादाम ली है और फ्लेवर के लिए मैंने डाली है यहाँ पर इलायची। और अब इस पर एक चम्मच मैंने डाली है गिरी। अगर आप इसमें मावे का यूज़ करना चाहते हैं तो इस जगह पर आप इसमें मावे का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर बिना मावे के ही इसे बनाया है। ये देखिए, अच्छे से हम इसे उबाल लेंगे और उसके बाद इसका कलर अच्छा है, इसलिए मैंने इसमें यूज़ किया है केसर। अगर आप व्रत में खाते हैं तो इसका यूज़ कीजिए, वरना इसके बिना भी आप इसे बना सकते हैं। तो ये देखिए, दस मिनट हमने इसे गैस कम करके अच्छे से बॉईल कर लिया है और यहाँ पर हमारी खीर बन करके तैयार हो गई है। तो चलिए अब बना लेते हैं हम यहाँ पर साबूदाने की खिचड़ी, जो कि सभी को बहुत ही पसंद होती है, एकदम खिली खिली और बहुत ही टेस्टी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पैन चढ़ा दिया है, उसमें डाला है कुकिंग ऑयल। गर्म हो जाएगा तेल जब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा और साथ ही डाली है दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इसे यहाँ पर हल्का सा ब्राउन होने देंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर उबले हुए आलू। तो दो आलू का यूज़ किया है मैंने यहाँ पर, इसे कट करके आलू को हम इसमें मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर एक चम्मच नमक। मैंने ये व्रत का नमक लिया है, सेंधा नमक, और साथ ही डालेंगे हम इसमें रेड चिली पाउडर। तो यहाँ पर आलू जो हमने यूज़ किए हैं वो बॉयल यूज़ किए हैं, इसलिए यहाँ पर ज़्यादा देर तक आपको इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है। एक बार हम यहाँ पर इन मसालों को पका लेंगे, उसके बाद में हम इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी साबूदाना। तो ये देखिए साबूदाना यहाँ पर मैंने आपको पहले ही बताया कि आपको करीबन दो घंटा इसे पहले ही भिगोना होगा ताकि अच्छे से ये गल जाए। साबूदाने को मैंने मिक्स कर दिया है और उसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं यहाँ पर कुटा हुआ मूंगफली दाना का पाउडर। ये देखिए, तो मूंगफली दाने के पाउडर के लिए आपको कुछ नहीं करना है, मूंगफली को सेक लेना है, उसका छिलका हटा करके आप उसे मिक्सी में अच्छा सा पाउडर बना लीजिएगा और उसे हमें यहाँ पर इसमें ऐड करना है। तो ये देखिए, ढक करके हम इसे करीबन पाँच से दस मिनट पकाएंगे। जब तक कि हमारा साबूदाना जो है वो अच्छे से ट्रांसपेरेंट ना हो जाए तब तक हमें इसे पकाना है। तो देखिए खिचड़ी यहाँ पर हमारी बन गई है। ऊपर से आपको अगर पसंद है, खाते हैं तो आप इसमें हरे धनिया ज़रूर डालिएगा, इससे इसका फ्लेवर और भी बढ़ जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी साबूदाने की खिचड़ी बनकर तैयार हो गई है। चलिए अब तैयार कर लेते हैं हम साबूदाना वड़ा। तो इसके लिए दो आलू को मैंने अच्छे से किस लिया है और उसमें डाल दिया है एक कटोरी साबूदाना और साथ ही डालेंगे हम इसमें बारीक कटी हुई दो हरी मिर्च। और अब इसमें ऐड किया है मैंने फ्रेश कटा हुआ धनिया। नहीं खाते अगर धनिया तो स्किप कर सकते हैं। और साथ ही डाला है यहाँ पर एक चम्मच रेड चिली पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। फ्रेंड अगर आप एक साथ इतनी सारी चीज़ें नहीं बनाना चाहते तो आप फिर नवरात्रि में एक एक करके इनमें से कोई सी भी रेसिपी ट्राई कर सकते हैं, अलग-अलग भी आप इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर इसमें मैंने डाला है व्रत के व्रत का नमक और दो चम्मच मूंगफली पाउडर। और अब मैंने इसमें डाला है यहाँ पर ये राजगिरे का आटा दो चम्मच, ताकि इसकी बाइंडिंग बहुत ही अच्छे से हो जाए। और सारी चीज़ों को हम डाल करके मिक्स कर लेंगे। आपको इसमें पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बिना पानी डाले ही ये एकदम डो में कन्वर्ट हो जाएगा। और इसमें मैंने यहाँ पर डाला है एक चम्मच नींबू का रस, बहुत ही अच्छे फ्लेवर के लिए, और साथ ही डाला है यहाँ पर बारीक किसा हुआ अदरक। इन सब चीज़ों को मिला लेंगे और इसका एक डो तैयार कर लेंगे।
डो यहाँ पर बहुत ही इजी तैयार हो जाएगा, पानी का यूज़ बिल्कुल भी मत कीजिएगा। और अब हम चालू करते हैं यहाँ पर वड़े बनाना। तो वड़े बनाने के लिए यहाँ पर आप पहले अपनी हथेली पे थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिएगा ताकि ये चिपके नहीं, और इस तरह से रोल रोल हमें करना है और इसमें बीच में से यहाँ पर इस तरह का एक होल कर देंगे। अगर आप हथेली पर तेल लगाकर बनाएंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। तो इस तरह से सारे वड़ों को पहले मैं बनाकर तैयार कर लेती हूँ, उसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए यहाँ कुकिंग ऑयल गर्म हो चुका है और अब हम यहाँ पर इसे फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इसे शैलो फ्राई कर सकते हैं, आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक साथ इसमें बहुत सारे नहीं डाले हैं क्योंकि एक के ऊपर एक डाल देंगे तो ये चिपक जाएंगे। एक बार जब आप इसे ऑयल में डालेंगे तो करीबन दो से तीन मिनट आपको इसे बिल्कुल नहीं छेड़ना है। अगर आप बीच में छेड़ेंगे तो ये बिखर जाएंगे। ये देखिए, इस तरह का डार्क ब्राउन होने तक हम इसे बिल्कुल फ्राई कर लेंगे ताकि ये खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी लगे। तो वड़े हमारे बन चुके हैं। वड़े बनाने के बाद उससे खाने के लिए अब हम यहाँ बनाएंगे व्रत की चटनी, जो कि बनाएंगे हम हरे धनिए से। तो यहाँ पर एक मिक्सी के जार में मैंने डाला है हरा धनिया, हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक, दो चम्मच के करीबन यहाँ पर मूंगफली का पाउडर अगर हो तो डालें, वरना बिना इसके भी बना सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर डाला है मैंने जीरा और साथ ही डाला है आधा चम्मच सेंधा नमक, और बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। और बस इसे अच्छे से हम पीस लेंगे और चटनी हमारी यहाँ पर झटपट तैयार है। इस चटनी को आप जब वड़ों से खाएंगे तो ये बहुत ही बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। इसके फ्लेवर को बढ़ाने के लिए इसमें डाल दिया है यहाँ पर मैंने एक चम्मच नींबू का रस, और बस फ्रेंड तैयार है हमारी चटनी। और अब हम बना लेते हैं यहाँ पर जो हमने आलू की सब्ज़ी बनाई है उससे खाने के लिए गर्मा गर्म पूड़ियाँ। तो मैंने यहाँ पर लिया है ये राजगिरे का आटा और उसमें डाला है सेंधा नमक और थोड़ा सा जीरा पाउडर, और अब हम इसमें डाल रहे हैं थोड़ा सा धनिया और साथ ही हम डालेंगे इसमें एक चम्मच करीबन यहाँ पर उबला हुआ आलू। अगर हम इसको ऐसे देखें तो ये मीडियम साइज़ का एक आलू है। इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे आटे में। इस आलू को बहुत ही अच्छे से आपको मिलाना होगा और उसके बाद में जैसे हम सिंपल आटा लगाते हैं पानी डाल करके, बिल्कुल वैसे ही आपको ये आटा लगाना है। यह आटा थोड़ा सा बिखरा बिखरा रहता है, इसलिए आपको पानी जब डालें तो ध्यान से डालिएगा, एक साथ बहुत सारा नहीं डालना है। तो आटा हमारा लग चुका है। अब ऊपर से हमने हल्का सा ऑयल डालकर इसको स्मूथ कर लिया है ताकि जब पूड़ी बने वो बहुत ही अच्छी बने। तो ये देखिए, बिल्कुल जैसा हमारा गेहूं का आटा होता है वैसा ही यहाँ पर ये डो तैयार हो गया है। तो चलिए अब इसकी पूड़ियाँ बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर सेम साइज़ की लोई तैयार कर ली है और तेल यहाँ पर हमारा पहले ही गर्म होने रखा था क्योंकि हमने यहाँ पर वड़े फ्राई किए थे। तो उसी तेल में हम यहाँ पर इन पूड़ियों को भी फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, बड़ी छोटी जिस भी शेप में आपको पूड़ियाँ चाहिए वो पूड़ियाँ हम यहाँ पर तैयार करके इसको फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड, इस तरह से आप अगर vrat ki thali तैयार करते हैं तो थोड़ी सी तैयारी अगर आप पहले से करके रखेंगे, जैसे साबूदाना वगैरह भिगोकर आप पहले से रख लेते हैं, मूंगफली का यहाँ पर पाउडर बनाकर पहले से रख लेते हैं, तो इस तरह की जो फलारी thali है उसे बनाने में आपको बिल्कुल भी समय नहीं लगने वाला है।
और ये देखिए यहाँ पर हमारी कितनी टेस्टी पूड़ियाँ बन करके तैयार हो गई है। इसे हम निकाल लेते हैं। तो नवरात्रि के नौ दिन की ये जो रेसिपी है, आप ज़रूरी नहीं एक साथ ही बनाएं, आप चाहें तो इसको एक एक अलग अलग करके भी बना सकते हैं। बनाना बहुत ही आसान है, जब भी आप चाहें झटपट तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर हमारे वड़े, आलू की सब्ज़ी, खिचड़ी, साथ ही मीठा होना थाली में बहुत ही ज़रूरी है, तो खीर और साथ ही चटनी और कुछ फ्रूट और ये हमारी गर्मा गर्म पूड़ियाँ। तो थाली हमारी कंप्लीट तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड चलिए इसे सर्व भी हमने कर दिया है, थोड़ा सा ऊपर से पिस्ता वगैरह डाल करके। तो फ्रेंड नवरात्रि में इस तरह की स्पेशल थाली आप कभी भी बना सकते हैं। और आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी, रेसिपी पसंद आई तो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर भी कीजिएगा। जो चैनल पर नए हैं, फर्स्ट टाइम आए हैं, उनसे मेरी स्पेशली रिक्वेस्ट है कि ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साइड में जो बेल बटन है उसे भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो आप सभी को नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टिल then bye bye.